सुप्रभात प्यारे विद्यार्थियों, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, आँखों के बिना किसी कार्य को करने में हम असमर्थ हैं। मनुष्य के शरीर में आँखें वह अंग है जिसका सबसे अधिक उपयोग किया जाता है। आँखें वह इंद्रियाँ होती हैं जिससे हम दुनिया को देख सकते हैं। हमारे शरीर की समस्त ज्ञान इंद्रियों में से आँखें प्रमुख ज्ञान इंद्रियाँ होती हैं। तो बच्चों, आज हम नई संजीवनी से पाठ चौदह आँखों की रक्षा के बारे में जानेंगे। इस पाठ के माध्यम से हम यह जानेंगे कि हमें आँखों की कैसे देखभाल करनी चाहिए। सबसे पहले हम इसके नए शब्द देखेंगे। नेत्र विशेषज्ञ, दुर्बलता, प्रकाश, परामर्श, संध्या, डॉक्टर, सेंटीमीटर, विधि, धन्यवाद, चश्मा। इसमें एक बच्चा है सचिन। सचिन की सुबह से ही आँखों में कुछ कुछ लाली है। वह पूरी तरह से आँख खोल भी नहीं पा रहा है। उसकी आँखों से पानी भी बह रहा है। उसकी माताजी उसे नेत्र विशेषज्ञ के पास ले जाती है। अब सचिन और डॉक्टर के बीच इस प्रकार बातचीत होती है। सचिन डॉक्टर साहब को कहता है, डॉक्टर साहब, मेरी आँखों से पानी क्यों आ रहा है? तो डॉक्टर साहब कहते हैं, हमारी आँखों की पलकों के भीतर पानी निकालने वाली एक गांठ होती है। जिस समय हमारी आँख में कुछ पड़ जाता है तो उस गांठ से पानी निकलने लगता है। यह तब तक निकलता रहता है जब तक आँख में पड़ी चीज़ बहकर बाहर ना निकल जाए। तो सचिन कहता है, डॉक्टर साहब, क्या गांठ से पानी केवल तभी निकलता है जब कोई चीज़ आँख में पड़ जाती है? तो डॉक्टर साहब कहते हैं, नहीं, इस गांठ से ज़रा ज़रा सा पानी हर समय बहता रहता है। इससे आँखें गीली रहती हैं। इस गीलेपन या चिकनाई से हमारी आँख में खुश्की नहीं आती है, इससे वह कम थकती है। तो सचिन कहता है, डॉक्टर साहब, आँखों में दुर्बलता कैसे आती है? डॉक्टर साहब कहते हैं, आँखों में दुर्बलता आने के कई कारण हैं। पढ़ने लिखने के गलत तरीके से आँखों में दुर्बलता आती है। टेलीविज़न देखते समय बहुत निकट बैठने या लेटकर देखने से भी आँखों में कमज़ोरी आती है। धूप, धूल और धुएँ से भी आँखों में कमज़ोरी आती है। अब सचिन कहता है, डॉक्टर साहब, पढ़ने लिखने का गलत ढंग क्या है? डॉक्टर साहब कहते हैं, कई बच्चे पुस्तक को आँख के बहुत निकट लाकर पढ़ते हैं। कुछ बच्चे लेटकर तो कुछ नीचे झुककर पढ़ते हैं। ये सब गलत ढंग है।
अब सचिन की माँ कहती है, डॉक्टर साहब, इसे पढ़ने का सही ढंग समझाइए। तो डॉक्टर साहब कहते हैं, पुस्तक को आँखों से लगभग 30 सेंटीमीटर दूर रखना चाहिए, सीधे बैठकर पढ़ना चाहिए, कम प्रकाश या बहुत तेज़ प्रकाश में नहीं पढ़ना चाहिए, सर्दियों में धूप में पढ़ते समय पुस्तक पर छाया पड़ती रहनी चाहिए। अब सचिन कहता है, डॉक्टर साहब, संध्या के समय पढ़ना चाहिए या नहीं? तो डॉक्टर साहब कहते हैं, संध्या के समय कम प्रकाश में नहीं पढ़ना चाहिए, इससे आंखों पर बहुत जोर पड़ता है। अब सचिन की माँ डॉक्टर साहब को कहती है, डॉक्टर साहब, इसे आंखें साफ करने की विधि भी समझा दीजिए। तो डॉक्टर साहब कहते हैं, सचिन, ताज़े पानी के छींटे मारने से आंखें साफ होती है। प्रातः और सायं आंखों पर साफ पानी के छींटे मारने चाहिए। आंखें धोने के पश्चात साफ तौलिए से आंखें पोंछनी चाहिए। आंखों में बार बार उंगली नहीं डालनी चाहिए। अब सचिन कहता है, डॉक्टर साहब, मेरी आंखें कुछ कुछ लाल हो रही हैं, इसका क्या कारण है? तो डॉक्टर साहब कहते हैं, गर्मी और बरसात के दिनों में आंखों की एक बीमारी हो जाती है, इसे आई फ्लू कहा जाता है। यह छूत की बीमारी है। यह एक से दूसरे व्यक्ति को लग जाती है। इसमें आंखें लाल हो जाती हैं। अब सचिन कहता है, डॉक्टर साहब, अब यह कैसे दूर होगी? तो डॉक्टर साहब कहते हैं, मैं तुम्हें एक दवा दे रहा हूँ, इसे हर घंटे के बाद आंखों में डालते रहना। एक दो बूंदे ही काफ़ी हैं। दवा केवल डॉक्टर के परामर्श से ही डालनी चाहिए। अब सचिन कहता है, डॉक्टर साहब, मुझे और क्या करना होगा? तो डॉक्टर साहब कहते हैं, जब तक आंखों की लाली पूरी तरह से मिट ना जाए तब तक आंखों पर काला चश्मा लगाना चाहिए, इससे तुम्हें आराम मिलेगा। अब सचिन कहता है, धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने आंखों के बारे में बहुत ही उपयोगी बातें बताई। तो बच्चों, अब आप इस पाठ को अपनी पुस्तक में से ध्यानपूर्वक से पढ़ेंगे और समझेंगे। अब हम इसके शब्दों के अर्थ देखेंगे। विशेषज्ञ, इसका अर्थ होता है विशेषता प्राप्त। विधि, तरीका, खुश्की, सूखापन, पश्चात, बाद में, दुर्बलता, कमजोरी, परामर्श, सलाह, संध्या, शाम, प्रतीत, मालूम। अब बच्चों, आप अपनी कार्यपुस्तिका में नए शब्द और शब्दार्थ करेंगे। धन्यवाद।